Makar Sankranti के दिन किसकी पूजा होती है? Makar Sankranti के दिन भगवान विष्णु और सूर्य देव की पूजा होती है। हिंदू धर्म में Makar Sankranti का पर्व पूरे देश में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन से सूर्यदेव शनि देव की राशि मकर में प्रवेश करते हैं। इसी वजह से इस त्योहार का खास महत्व है और इस दिन मुख्य रूप से सूर्यदेव की पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि Makar Sankranti के दिन सूर्यदेव की पूजा जो पूरे विधि विधान से करता है, उसकी मनोकामना सूर्यदेव अवश्य पूरी करते हैं और उस व्यक्ति पर सूर्यदेव कृपा बरसने लगती है। अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि आए तो Makar Sankranti के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सबसे पहले स्नान करें और स्नान के और नहाने के पानी में गंगा जल अवश्य मिलाए। स्नान करने के बाद तांबे के लोटे में जल और गुड़ डालकर सूर्य देव को अर्घ देना चाहिए। Makar Sankranti के दिन किसका दान देना बहुत ही शुभ माना जाता है। Makar Sankranti के दिन खिचड़ी का दान जरूर करें। माना जाता है इस दिन खिचड़ी का दान करने से घर में सुख और शांति का वास होता है। अगर इस दिन हम गुप्त लक्ष्मी का दान करते हैं तो लक्ष्मी माँ की कृपा हम पर बरसने लगती है। गुप्त लक्ष्मी का दान कैसे करें? तिल के लड्डू में सिक्के या कोई सोने की वस्तु या चांदी के सिक्के को लड्डू में छुपाकर हम किसी मंदिर में दान कर सकते हैं या किसी भूखे जरूरतमंद व्यक्ति को दे सकते हैं। इस दिन हमें खिचड़ी का दान करना भी बेहद शुभ माना जाता है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा और आपके रुके हुए कार्य शीघ्र ही पूर्ण होंगे। Makar Sankranti के दिन इन कामों को हमें भूलकर भी नहीं करना चाहिए। Makar Sankranti के दिन हमें स्नान किए बिना भोजन ग्रहण नहीं करना चाहिए और अपने द्वार पर आए हुए किसी भूखे जरूरतमंद व्यक्ति को कभी खाली हाथ नहीं लौटाना चाहिए। इस दिन भूलकर भी हमें रात का बचा हुआ बासी खाना या तामसिक भोजन नहीं करना चाहिए और विशेष रूप से इस दिन नशा करने से बचना चाहिए। इससे नकारात्मक ऊर्जा हावी होती है। Makar Sankranti के दिन हमें किसी पर भी गुस्सा नहीं करना चाहिए और अपनी वाणी पर संयम रखना चाहिए। Makar Sankranti का पर्व हमें हर्ष और उल्लास के साथ मनाना चाहिए। Makar Sankranti के दिन किन राशि वालों को क्या दान करना चाहिए? मेष राशि। मेष राशि के लोगों को गुड़, मूंगफली एवं तिल का दान करना चाहिए। आप वस्त्र का भी दान कर सकते हैं। वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों को इस दिन सफेद कपड़ा, दही एवं तिल का दान करना चाहिए। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातकों को मूंग दाल, चावल एवं कंबल का दान करना चाहिए। अगर इस राशि के जातकों को कोई शारीरिक कष्ट है तो शारीरिक कष्ट दूर करने के लिए काला तिल, चादर या खिचड़ी का दान भी कर सकते हैं। कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों को इस Makar Sankranti पर चावल, चांदी एवं सफेद तिल का दान करना चाहिए। कर्क राशि के जातक पीले रंग का वस्त्र, दूध या घी भी दान में दे सकते हैं। सिंह राशि, इस राशि के लोग अगर इस दिन किसी गरीब को घर, दूध देने वाली गाय, लाल सफेद वस्त्र, सोना, तांबा, केसर मूंगा, चांदी, घी, शंख और मोती का दान करना बहुत ही शुभ रहेगा। कन्या राशि, कन्या राशि का स्वामी बुध है। जिन लोगों की राशि कन्या है उन्हें बुध से संबंधित वस्तुएं जैसे कांसा, हरे वस्त्र, घी, पैसा, पन्ना, सोना, शंख और फलों का दान करना बहुत ही श्रेष्ठ रहेगा। कन्या राशि के लोग इस दिन अपने से बड़ों का आशीर्वाद जरूर लें। तुला राशि, तुला राशि वालों के लिए इस Makar Sankranti पर सात तरह के अनाज दान करना बहुत ही शुभ रहेगा। इसके साथ ही यदि आप चाहे तो सफेद कपड़ा, कंबल और गुड़ का दान भी कर सकते हैं। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि का स्वामी ग्रह मंगल है और यदि आप Makar Sankranti के दिन लाल चीजों के साथ मूंगफली, गुड़ और लाल रंग के कपड़ों का दान करते हैं तो आपको पितरों की नाराजगी से मुक्ति मिलेगी और घर में खुशहाली बनी रहेगी। धनु राशि, धनु राशि के जातकों को इस Makar Sankranti पर पीले कपड़े, पीली दाल, हल्दी और गुड़ का दान करने से बहुत ही पुण्य प्राप्त होगा। मकर राशि, यह Makar Sankranti मकर राशि वालों के लिए बहुत ही खास है, इसलिए इस अवसर पर मकर राशि के जातकों को कंबल, तिल, खिचड़ी और गुड़ का दान करने से आपको सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातकों को काली दाल, काले वस्त्र एवं काले तिल का दान करना बहुत ही शुभ होगा। मीन राशि, मीन राशि के लोगों को रेशमी वस्त्र, चने की दाल, तिल और चावल का दान करना चाहिए।